Good morning. मैं doctor Anita Mathur, BSR Government Arts College Alwar, Department of Geography, BA Honours Part two Geography के स्टूडेंट्स के लिए हम Bio-Geography का जो पेपर है उसका कोई जो कम्युनिटी वाला टॉपिक है आज उसको डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक शुरू करने के बाद मैं एक बात आप लोगों को स्टूडेंट्स बताना चाहती हूँ कि हमारा फर्स्ट और सेकंड यूनिट ऑलमोस्ट पूरा हो गया है और आपको मैंने उसके वीडियोस के साथ-साथ उसके पीडीएफ हैं उसका असाइनमेंट भी आपको दिया हुआ है, आप उनको पढ़ते रहिए और नोट्स बनाइए। अगर आपको नोट्स चेक कराने तो उसके लिए भी आप व्हाट्सएप भी मुझे कर सकते हैं या कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हैं। आपका जो Bio-Geography का कोर्स है बहुत ज़्यादा नहीं है और ये ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इनमें से हम कुछ छोड़ते नहीं हैं। अगर आप अनसॉल्व पेपर्स देखोगे तो आप देखोगे रिपीटेड यही चीज़ें आती रहती है, बहुत माइनर से चेंजेस के साथ आती है। इसलिए हमें सभी टॉपिक्स को बहुत अच्छे से करना है। जहाँ डायग्राम्स की ज़रूरत आती है वहाँ डायग्राम्स भी बनाने हैं, मैप्स का जहाँ यूज़ करना है वहाँ मैप्स भी बनाने हैं और साथ ही साथ आपके एक मैप का क्वेश्चन भी आता है, मैप फिल करने के लिए भी आता है। इसलिए आप जो भी चैप्टर करते जा रहे हैं उससे रिलेटेड जो भी इस तरह की चीज़ें हैं जिनका, जिनको आप मैप में प्रदर्शित कर सकते हैं तो आप साथ-साथ उसकी भी प्रैक्टिस करते जाइए। हमें एग्ज़ाम में स्टैंसिल्स या वो अलाउड हो या नहीं हो, पर being a student of Geography आपको खुद को मैप बनाना आना चाहिए। इसलिए आपके पास अभी बहुत अच्छा टाइम है, आप मैप बनाने की प्रैक्टिस कीजिए। राजस्थान का मैप, इंडिया का मैप और वर्ल्ड मैप बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है, it's just matter of practice. जैसे जब आपने पहली बार लिखना सीखा था तो हम स्लेट पे उस शब्द को लिखकर उस पे हाथ फेरा करते थे और इस तरह से हमने सारी वर्णमाला, सारे अल्फ़ाबेट सीखे थे। उसी पैटर्न पे अब आप मैप बनाने की प्रैक्टिस कीजिए और आप कंटिन्यूसली उसको बनाते रहेंगे। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि उस मैप में हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी होनी चाहिए, ऐसा नहीं है, पर जितना भी आप बनाते हैं हाथ के बने हुए मैप का इम्पैक्ट ही दूसरा आता है। जब आपकी कॉपीज़ चेक होती हैं तो हाथ के बने मैप को हम डेफिनेटली ज़्यादा तवज्जो देते हैं, ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं। तो आप प्रैक्टिस कीजिए कि आप मैप बना सकें और मैप का यूज़ तो हम जितना कर सकें हमें करना चाहिए। ये पेपर जो है आपका बहुत स्कोरिंग है। आप अगर टू दी पॉइंट आंसर लिखेंगे तो आपको इसमें बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे।
और साथ ही साथ डायग्राम्स और मैप्स भी बनाएंगे तो वो सारी चीज़ें जो है आपकी उनका अच्छा आपको उसके मार्क्स आपको इसमें मिलेंगे। तो ये अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कितनी अच्छी तरह से इन सारे आंसर्स को प्रेजेंट करते हैं। फर्स्ट यूनिट में आपका एक टॉपिक रह गया था, कंसेप्ट ऑफ कम्युनिटी या समुदाय की संकल्पना। देखिए, जैसा कि हमें इसके नाम से ही पता लग रहा है, समुदाय का मतलब क्या होता है। जैसे हम अगर सोशोलॉजी के पर्सपेक्टिव से पढ़ें या तो हम क्या समाज शब्द का प्रयोग करते हैं। समाज का मतलब क्या होता है? व्यक्तियों का एक समूह जिसका टारगेट एक होता है। यहाँ पे हम समुदाय की बात करते हैं तो समुदाय मतलब कुछ ना कुछ इन चीज़ों में something in common. Plant community की बात करते हैं तो it means something is common between them. उनमें कोई ना कोई आपस में रिश्ता है या उनका कोई एक दूसरे से संबंध है, उसको हम कम्युनिटी कहते हैं। जैसे <clears throat> किसी प्रदेश में निवासित एक प्रजाति के जीवों का की जो पॉपुलेशन है वो पॉपुलेशन और सभी जातियों की पॉपुलेशन के साथ मिक्स स्वरूप में पाई जाती है। आप अगर ज्योग्राफिकल रीजन्स को देखेंगे तो कोई भी ऐसा रीजन नहीं मिलेगा जहाँ पे एक ही प्रजाति की वनस्पति हो, ये आपको पता है। तो वो मिक्स रूप में जो वनस्पतियाँ साथ मिलती हैं, एक साथ जो सर्वाइव करती हैं, उसको हम एक तरह से कम्युनिटी मान सकते हैं। तो इस कम्युनिटी में क्या होता है, पेड़ पौधे, जंतु, सूक्ष्म जीव जो होते हैं, ये सभी इसमें शामिल होते हैं और एक सभी समूह के रूप में रहते हैं। एक ऐसा क्षेत्र विशेष में निवासित सभी जीवों का जो जैविक समुदाय है वो इससे निर्मित होता है। मतलब जैविक समुदाय मतलब वो एरिया जिसमें ये सारी चीज़ें मिक्स रूप में पाई जाती हों, उसे हम प्लांट कम्युनिटी एरिया कहते हैं। अगर हम समुदाय की बात करते हैं तो क्लार्क्स ने एक इसके बारे में परिभाषा दी थी कि किसी भी प्राकृतिक क्षेत्र में निवासित तथा परस्पर समायोजन करने वाले पादपों को और जंतुओं को समूह या समुदाय कहा जाता है। देखिए, हमारा ये जो पारिस्थितिक तंत्र है इसमें निरंतर एक मतलब ये इसमें हर इसका हर एस्पेक्ट बहुत गतिशील है, इसमें इसलिए निरंतर गतिविधियां चलती रहती हैं। सेकंड बात, यहाँ पर संघर्ष की स्थिति सदैव ही रहती है, कारण रिसोर्सेज कम होते हैं, उसको भोगने वाले लोग ज़्यादा होते हैं, परंतु फिर भी जो एक क्षेत्र में सभी प्रकार के जीव और वनस्पतियाँ पाए जाते हैं, उनमें कहीं ना कहीं एक प्रकार का एडजस्टमेंट होता है और उसी एडजस्टमेंट के तहत ये सब साथ ही निवास करते हैं। तो उस तरह का जो एरिया होता है उसे हम कम्युनिटी कहते हैं। जो एनसाइक्लोपीडिया में इसकी परिभाषा दे रखी है, उसमें कहा गया है कि एक समुदाय या जीव पारिस्थितिकी तंत्र एक विशिष्ट समय में एक ही भौगोलिक क्षेत्र में दो या दो से अधिक प्रजातियों का जो संगठन या समूह होता है उसे समुदाय कहा जाता है। तो ये बात पहली क्लियर है कि समुदाय एक प्रजाति का ना होकर टू और मोर देन टू वो जब होते हैं, साथ रहते हैं संगठन के रूप में, समूह के रूप में, तो हम उसको समुदाय की का नाम देते हैं। तो समुदाय शब्द किसी विशिष्ट समय और विशिष्ट स्थान पर जीवधारियों धारियों का जो समूह होता है उसके लिए प्रयुक्त किया जाता है। तो हम ये मान सकते हैं कि समुदाय क्या है। समुदाय जहाँ पर सभी सामूहिक रूप से कई सारी प्रजातियाँ, जीव जंतु रहते हैं, दैट इज़ कॉल्ड समुदाय। और एनसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका के अनुसार ये उसके बारे में उसमें कहा गया है, जीव विज्ञान में समुदाय को जैविक समुदाय कहा जाता है। अब देखिए जैविक समुदाय क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसमें शामिल हर चीज़ में लाइफ है, कोई भी चीज़ जो है वो अजैविक नहीं है, इसलिए उन्होंने कहा है कि इस समुदाय को जैविक समुदाय कहा जाता है और इसे समान अवस्थिति में विभिन्न प्रजातियों की जो क्रियाएं और अंतःक्रियाएं होती है उसके लिए उसमें प्रयुक्त किया जाता है। मैंने आपको बताया कि कोई भी चीज़ पारिस्थितिक तंत्र में इंडिपेंडेंट नहीं है, हम एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं, एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, हमारा अस्तित्व उनसे जुड़ा है, उनका अस्तित्व हमसे जुड़ा है। तो ये जो कनेक्टिविटी है ये समूह के लिए एक, आ, एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है। उदाहरण अगर हम इसका देखें तो एक वन में सभी वृक्ष, उनके नीचे के सभी पादप, जंतुओं, वहाँ की मिट्टी में उपस्थित बैक्टीरिया, जितने भी अगर कहीं काई है, कवक है, जो भी चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं उनको हम प्लांट कम्युनिटी में या हम उसे जैविक समुदाय में शामिल करते हैं। तो यहाँ पर आपने जैविक समुदाय हमने क्यों कहा, क्योंकि जिन भी चीज़ों की बात की उसमें लाइफ थी, चाहे वो वृक्ष हो, चाहे उसके नीचे के पादप हो, चाहे जीव जंतु हो, चाहे काई हो, मिट्टी के बैक्टीरियाज हो, उन सब में कहीं ना कहीं लाइफ है, इसलिए हम उसे यहाँ पर हमने उसको क्या कहा है, जैविक समुदाय कहा है। अगर हम स्मिथ स्मिथ की बात करते हैं, स्मिथ एक अच्छे भूगोलवेत्ताओं के रूप में उनका नाम शामिल किया जाता है, तो स्मिथ ने कहा है कि जैविक समुदाय पादपों, जंतुओं, सूक्ष्म जीवों का एक ऐसा प्राकृतिक समूह है जो भौतिक पर्यावरण में साथ भी रहते हैं, परस्पर क्रियाएं और प्रतिक्रियाएं भी करते हैं, एक दूसरे पर आश्रित भी रहते हैं और निरंतर ऊर्जा का स्तरीकरण, उपयोग और श्रेय करते हैं। बिल जिसमें लाइफ है वो इन सब चीज़ों को यूज़ करेगा, वो ऊर्जा का, ऊर्जा को ग्रहण करके ही विकसित होगा, उसी से वो अपनी संख्या बढ़ाएगा और उसी को वो कुछ मात्रा में उसका श्रेय भी वहाँ पर हो जाता है। तो ये सारे जो जैविक चीज़ों का जो आ, ये जो ग्रुप है इसको हम आ, समुदाय कहते हैं। इसको हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि एक जैव समुदाय ऐसे जीवधारियों का समूह है जो एक ही क्षेत्र में साथ साथ रहते हैं और एक दूसरे से क्रियाएं, प्रतिक्रियाएं या हम अंतर क्रियाएं करते रहते हैं। मतलब दे आर नॉट इंडिपेंडेंट, वो मिक्स रूप से रह रहे हैं और एक दूसरे पर इफेक्ट डाल रहे हैं, एक दूसरे को प्रभावित कर रहे हैं। आ, इसी तरह मैकनॉटन ने अपनी एक परिभाषा में कहा है कि किसी भी स्थान तथा समूह में साथ साथ जीवन यापन करने वाले जो आ, समष्टि समूह है, जिन्हें हम कहते हैं ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन है, उसको समुदाय कहा जाता है। बहुत अब आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि एक्चुअली समुदाय किसको कहते हैं। हम ये देखते हैं कि ये जो एक जैविक समुदाय जो होता है उसकी प्रजातियों में चार वर्ग के जीवधारी शामिल होते हैं। हम मोटे-मोटे जीवों की और वनस्पति के बात ही नहीं करते हैं, पर इसमें टोटल चार समुदाय होते हैं। उत्पादक होता है, उपभोक्ता होता है, अपघटक होता है और रूपांतरकर्ता होता है। अगर हम इसे सिंपल और सिंपल शब्दों में कहना चाहें तो हम कहेंगे प्रोड्यूसर होता है, कंज्यूमर होता है, डीकम्पोजर होता है और मॉडिफायर होता है। ये चारों चीज़ें जब किसी पारिस्थितिक तंत्र में साथ रहती हैं, किसी क्षेत्र में साथ रहती हैं, तो हम उसको समुदाय का नाम दे सकते हैं। अब इस समुदाय की, ये क्लियर हो गया होगा आपको समुदाय क्या है। अब हम बात करेंगे कि इस समुदायों की विशेषताएं क्या होती है, कम्युनिटीज़ जो हैं इनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, क्या इनकी प्रमुख विशेषताएं हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे हम ये कहते हैं कि जैसा कि हमने इसकी परिभाषाओं में भी पढ़ा कि प्रजातियों में विविधता पाई जाती है। विविधता क्यों पाई जाती है? क्योंकि एक क्षेत्र विशेष में बड़ी संख्या में विभिन्न प्रकार के पादप और जंतु समुदाय, आपको पता ही है, मिक्स रूप से रहते हैं, प्राकृतिक संगठन के रूप में रहते हैं और एक समुदाय में रहने वाले सभी पादप और जंतुओं को अलग-अलग प्रजातियों की अलग-अलग विविधताएं भी मिली होती है।
और कुछ प्रजातियाँ बहुलता में होती हैं और कुछ प्रजातियों का संख्या थोड़ी कम होती है, विरल होती है या अरेयर होती है। अगर आप अपने आसपास के क्षेत्र में जाकर वनस्पति पे नज़र डालेंगे तो हो सकता है आपको एक या दो प्रजातियाँ जो है वो थोड़ी डोमिनेटिंग रूप में दिखें और कुछ प्रजातियाँ जो है वो थोड़ी विरल है, कम है, आपको वो प्रजाति के वृक्ष या पौधे कम दिखाई दे रहे हैं। तो इस प्रकार की स्थिति बहुत कॉमनली ये विविधताएँ पाई जाती है और प्राकृतिक समुदाय में मिलने वाली इन प्रजातियों, ये जो जितनी भी प्रजातियाँ यहाँ पे मिल रही हैं हमें, इसमें विविधता में ऐसे बहुत कम जीवधारी होते हैं जो समुदाय के संचालन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ऐसे जीव प्रजातियों को हम जो बहुत ज़्यादा उस तंत्र पर प्रभाव डालते हैं, डोमिनेट करते हैं, उन्हें हम प्रभावी प्रजातियाँ या डोमिनेंट स्पीसीज कहते हैं। आप ये देखिए कि अगर हम फैमिली की बात करें, कोई भी एक फैमिली है या कोई भी एक सम, समाज है, मानव समाज है, तो उसमें सभी जो उसके पात्र हैं, जो सभी लोग हैं, वो सब समान प्रकार के नहीं होते। कुछ बहुत एरोगेंट होते हैं, कुछ बहुत वोकल होते हैं, ज़ोर से बोलते हैं, अपनी बात रखते हैं, अपनी चीज़ के लिए लड़ाई करते हैं, परंतु कुछ लोग ऐसे होते हैं जो शांत रहते हैं। तो यही सारा सिस्टम समुदाय में भी चलता है, प्राकृतिक समुदाय में भी चलता है कि कुछ प्रजातियाँ थोड़ी ज़्यादा प्रभावी होती हैं, कुछ साइलेंट टाइप की होती हैं, मतलब उनकी संख्या थोड़ी सी कम होती है। तो जो बहुत ज़्यादा इस प्रकार की प्रजातियाँ होती है उसे हम डोमिनेंट स्पीसी या प्रभावी प्रजातियों के नाम के नाम से पुकारते हैं। दूसरी बात एक क्या होती है कि ये जो जैव समुदाय हैं, हम इनके एरिया को, इनकी सीमाओं को एक रेखा के द्वारा विभक्त नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी सीमाएँ निर्धारित नहीं होती हैं। क्यों नहीं होती हैं? क्योंकि ये सब लाइफ वाली चीज़ हैं। इन्हें, इनमें आ, एक ऐसे क्षेत्र में विशेष प्रकार की वनस्पति की वृद्धि हो जाती है, जैसे जैसे हम जैसे बायोटॉप कहते हैं। तो ये जो है इनमें कमी बढ़ोतरी चलती रहती है, कंटिन्यूअस प्रोसेस चलता रहता है। इसलिए कोई भी क्षेत्र ऐसा नहीं होता कि हम एक लाइन के द्वारा विभक्त कर दें, बीच का एक संक्रमण क्षेत्र होता है, उसमें भी वनस्पति की सघनता घटती बढ़ती रहती है। तो हम इसको इस प्रकार से डिवाइड नहीं कर सकते। फिर हम सेकंड पॉइंट पे आते हैं, वो है सह अस्तित्व या को एग्जिस्टेंस। को एग्जिस्टेंस का क्या क्या मतलब है कि क्षेत्र विशेष में मिलने वाली सभी जो प्रजातियाँ हैं वो पहले कम्प्लीटली आइसोलेटेड होती है, अलग होती हैं। वो बाद में धीरे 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 सघनता बढ़ती है किसी भी क्षेत्र की, अलग अनेक प्रजातियाँ वहाँ पे पैदा होने लग जाती हैं और इस तरह से अन्य प्रजातियों का समायोजन इस क्षेत्र में हो जाता है और इनमें एक सह अस्तित्व कायम हो जाता है। वो हम कहते हैं ना जियो और जीनो दो, वो वाली सिचुएशन यहाँ पर हो जाती है और इसीलिए कई सारी प्रजातियाँ सम्मिलित रूप से साथ रहती हैं। तो ये जो आ, ये जो इनका सह अस्तित्व या को एग्जिस्टेंस एग्जिस्टिंग पॉपुलेशन होती है, ये इस प्रकार के अंतर संबंध जो होते हैं प्रजातियों के बीच में, वो हमने उनको पांच भागों में आ, उसको हमने पांच भागों में बांट दिया है। जैसे विदोहन, इसको हम ये कहते हैं कि एक्सप्लॉयटेशन, कि कोई प्रजाति दूसरी प्रजाति पर पूर्व तरह पूर्ण रूप से आश्रित हो जाती है। दूसरा है सहोपातकारिता, म्यूटुलाइजेशन। इसमें क्या होता है, दो या अधिक जैव प्रजातियों के आ, की जो पॉपुलेशन होती है एक दूसरे के आ, साथ जो इसका स्थापित संबंधों से लाभ प्राप्त करती है। तीसरा है सहभोजित। उसमें क्या होता है, एक दूसरे के साथ जीवन यापन करते हैं और एक जीव को दूसरे जीव से लाभ प्राप्त होता है, दूसरे जीव को एक जीव से प्राप्त होता है। मतलब इस तरह का एक दूसरे के होस्ट होते हैं, ये एक दूसरे को लाभ पहुंचाते रहते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है प्रतिस्पर्धा। इनमें कंपटीशन भी होता है। कोई भी जीव जो दो प्रजातियां होती है वहाँ पर संसाधनों के लिए उनमें आपस में कंपटीशन या प्रतिस्पर्धा होती रहती है। क्यों होती रहती है? क्योंकि यहाँ पर उसका पॉपुलेशन उनकी अलग अलग है, आकार अलग अलग है, जैव भार अलग अलग है, उनकी संख्या अलग अलग है, तो इनमें इस प्रकार का स्ट्रगल या प्रतिस्पर्धा चलती रहती है। उसके बाद है हम कहते हैं परिजीविता, पैरास पैरासाइटिज्म। पैरासाइटिज्म क्या होता है? पैरासाइट क्या होता है? ये इस प्रकार के जीव होते हैं जो अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर करते हैं, दूसरों पर आश्रित होते हैं या परिजीवी होती हैं। तो इस प्रकार की स्थिति भी हमें देखने को मिलती है कि वो दूसरे जीवों के लिए या दूसरी वनस्पति के लिए होस्ट का काम करते हैं। उन्हें हम कहते हैं पैरासाइट्स, जो दूसरों पे निर्भर करते हैं, दूसरों को हानि भी पहुंचाते हैं, अपने लाभ के लिए उनको हानि भी पहुंचाते हैं। फिर होते हैं परभक्षक, जिसे हम कहते हैं प्रिडेटर्स। प्रिडेटर्स क्या होते हैं? मांसाहारी होते हैं या सर्वहारी होते हैं, जीवों को भी खाते हैं, वनस्पति को भी खाते हैं और ये जो मांसाहारी जीव होते हैं ये कमज़ोर जीवों का शिकार करते हैं और कमज़ोर जीव इनके प्रे बन जाते हैं या उनका भक्षण ये कर लेते हैं। तो इस प्रकार की स्थिति हमें यहाँ पर बहुत देखने को मिलती है। आगे और टॉपिक्स को हम अपने अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you.